क्या आप यकीन करेंगे कि बजरंग बली की वानर सेना खुद Ramcharitmanas और Hanuman Chalisa का पाठ सुनने मंदिर आती है? ये सुनने में भले ही अजीब लगे, लेकिन ये चित्रकूट के इस अद्भुत मंदिर का सच है। कहानी है चित्रकूट के Ramghat स्थित Tota Mukhi Hanuman Mandir की, जहां हर मंगलवार और शनिवार को एक खास नज़ारा देखने को मिलता है। इस मंदिर में Hanuman ji की वानर सेना वाकई में Hanuman Chalisa और Ramcharitmanas का पाठ सुनने के लिए मंदिर आती है। ये दृश्य social media पर भी जमकर वायरल हो चुका है। क्या है इस अद्भुत घटना का रहस्य? क्यों और कैसे ये वानर भक्तों के बीच आकर बैठते हैं? चलिए जानते हैं इससे जुड़ी दिलचस्प बातें। यहाँ के पुजारी का कहना है कि वानर सेना बजरंगबली के भक्तों के पास बैठकर कम से कम पाँच मिनट तक यहाँ रुकती है, उनके बीच बैठती है और भक्तों की बातें सुनती है।
जी हाँ, इसमें काफ़ी social media में वायरल हो रही वीडियो। और ये Tota Mukhi Hanuman ji का मंदिर है, जहाँ पर Hanuman ji ने तुलसीदास जी को भगवान श्री राम जी से मिलाया था। तो ये ऐसा विश्व में एक ऐसा ये स्थान है। और जो आप Hanuman ji की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर मंगल शनिवार श्रद्धालुओं की ज़्यादा भीड़ होती है, क्योंकि Hanuman ji का दरबार है। और यहाँ पर लोग कोई Hanuman Chalisa का पाठ करते हैं। यहाँ पर चौबीस घंटे कई वर्षों से Ramcharitmanas का पाठ भी चौबीस घंटे चल रहा है। तो जहाँ पर Ramcharitmanas का पाठ हो तो Hanuman ji महाराज तो वास्तव में रहते ही हैं। Ramcharitmanas के वो प्रेमी हैं, रामकथा के, राम कथा सुनवे को रसिया, तो रसिक हैं Hanuman ji महाराज राम कथा के। तो यहाँ पर चौबीस घंटे रामायण का पाठ चल रहा है। तो जो भी भक्त लोग यहाँ रामायण पाठ करने आते हैं और जो है Hanuman Chalisa का पाठ करते हैं, हनुमान भाव करते हैं, कोई बजरंग बाण पाठ करता है, भक्तों के अनुष्ठान चलते रहते हैं यहाँ पर। तो उन्हीं के उनको Hanuman ji महाराज यहाँ पर एक बंदर के रूप में आते हैं और उनके पास बैठ जाते हैं और जो पाठ करते हैं उनका उनका पाठ बड़े ध्यान से वो सुनते हैं। तो ये वीडियो काफ़ी वायरल हो रही है और इस आस्था भाव से सब लोग देख रहे हैं कि इस स्थान में प्रार्थना करने से साक्षात Hanuman ji का यहाँ पर वास है। तो Hanuman ji महाराज स्वयं प्रार्थना को स्वीकार करते हैं और वो एहसास दिलाते हैं कि मैं तुम्हारी प्रार्थना सुन रहा हूँ और तुम्हारी मनोकामना भी पूर्ण करूँगा और तुम्हारा कल्याण भी होगा। इस भावना से यहाँ लोग जब पाठ करते हैं और Hanuman ji महाराज विराजते हैं, उनका कोई दिन नहीं है नीचे कि डेली तो नहीं आते हैं और कभी कभार आते हैं। और जो पाठ बैठे होते हैं उन्हीं के किन्हीं भक्तों के पास एक पास आते हैं Hanuman ji और एक पास बैठ के सुनते हैं। तो भक्तों को ये जो है एहसास होता है कि Hanuman ji महाराज की जो हम श्रद्धा भाव से भगवान को पाठ सुना रहे हैं वो भगवान हमारा स्वीकार कर रहे हैं।
लगभग कितना टाइम देते हैं वो अपने भक्तों को जब आते हैं तो?
ज़्यादा टाइम तो नहीं देते हैं, कभी दो मिनट कभी पाँच मिनट, इससे ज़्यादा टाइम तो नहीं देते हैं। बस पाँच मिनट ज़्यादा से ज़्यादा, कभी कभी दस दस मिनट भी हो जाता है, लेकिन पाँच मिनट तक वो Hanuman ji महाराज वहाँ उनके पास बैठते हैं सबके पास।
ठीक।
चित्रकूट का ये वही स्थान है जहां Hanuman ji ने गोस्वामी तुलसीदास जी को श्री राम के दर्शन कराए थे। यहाँ Hanuman Chalisa और Ramcharitmanas का पाठ हमेशा चलता रहता है।
मंगलवार और शनिवार को भक्तों की भीड़ लगती है, साथ ही वानर सेना भी भक्तिमय हो जाती है और भक्तों के बीच आकर पाठ सुनती है। क्या ये सचमुच Hanuman ji का चमत्कार है या फिर कुछ और ही रहस्य छिपा है? आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी ही वीडियोस के लिए देखते रहें लोकल एटीन।